Over the edge, feel like I'm floating through.
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त प्रदीप कुमार। आज हमारे पास में magnite xv Executive turbo और हम लोग का इसको कंपेयर करेंगे नेक्सॉन XE से। जी हाँ दोस्तों, कहीं ना कहीं सेम प्राइस में दोनों चीज़ें आ जाती हैं, तो इसमें से कौन सा वेरिएंट आपको लेना चाहिए, नेक्सॉन लें या मैग्नाइट XV लें, तो कौन सा आपके लिए बेनिफिशियल है, कौन सा बिल्कुल आपको वैल्यू फॉर मनी होगा, वो हम जानेंगे इस वीडियो में। वेल दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में है टाटा की नेक्सॉन XE, आप देख सकते हैं, और ये हमारे पास में xv Executive turbo variant. दोनों वेरिएंट कहीं ना कहीं बिल्कुल सेम प्राइस में आएंगे। आपको बता दें xv Executive आपको पड़ेगा सात लाख पचहत्तर हज़ार रुपये, ऑन रोड आपको पड़ जाएगा आठ लाख नब्बे हज़ार के आसपास में, एंड वहीं पे टाटा नेक्सॉन आपको पड़ेगा सात लाख उनतीस हज़ार रुपये, ऑन रोड आपको पड़ेगा आठ लाख इक्कीस हज़ार रुपये। xv Executive turbo जो है आपका, यानी कि मैग्नाइट है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है और बहुत ज़्यादा अच्छे खासे सेल्स नंबर के साथ में इसने मार्केट में अपना ग्रोथ बनाया हुआ है। वेल दोस्तों, दोबारा से कह रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because बहुत सारे लोग चैनल को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। It's a request, please subscribe कर लीजिए। वेल यहाँ पे आप देखेंगे टाटा नेक्सॉन में अगर पाएंगे, ये आपको 1.2 लीटर इंजन के साथ में आता है, और आपको सबसे अच्छी बात ये है थ्री सिलेंडर होने के बावजूद इसमें आपको one hundred eighteen point fifty one hundred eighteen point five B H P की हॉर्स पावर मिल जाती है एंड 170 न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क यहाँ पे मिल जाता है। तो that's why power आपको बहुत अच्छी खासी मिल जाती है। ये पावर आपको ब्रीजर से भी ज़्यादा मिल जाती है, ये इसकी सबसे ज़्यादा खासियत है। डायमेंशन वाइज भी आपको मैग्नाइट से काफ़ी ज़्यादा बड़ी थोड़ी सी देखने के लिए मिलेगी। इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 209 mm है। वहीं पे आप देखेंगे जो आपका मैग्नाइट का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो थोड़ा सा आपको कम मिल सकता है, वो 205 mm के आसपास में आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे 16 इंचेस के अलॉय व्हील के साथ में आता है। अब बात करें फीचर और जो चीज़ें आपको थोड़ी सी डिफरेंट मिलती है इस प्राइस ऑफ पॉइंट में, तो यहाँ पे आप देखेंगे magnite xv Executive turbo में इंजन के बारे में तो मैंने बता दिया, 1 लीटर आपको इंजन रहेगा। इसका जो इंजन है वो आप, आपको 160 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा एंड 98.63 bhp का हॉर्स पावर जनरेट करेगा। ये भी आपका 3 सिलेंडर है। इसमें आप देखेंगे कि 16 इंचेस के अलॉय व्हील के साथ में गाड़ी आती है। ऊपर आपको देखेंगे रूफ रेल भी आपको मिल जाएगा, वो सिल्वर कलर के है। नीचे आपको सिल्वर कलर की क्लैडिंग भी आपको मिल जाती है। रेड कलर सीरियसली में बहुत ही खूबसूरत है, काफ़ी अच्छा लगता है। अलॉय व्हील सारी चीज़ें आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाती हैं। अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल टाटा के नेक्सॉन के बारे में, तो यहाँ देखेंगे आपको स्पॉइलर मिलेगा, डिफॉगर, वॉशर, वाइपर ऐसा कुछ आपको नहीं दिया जाता है। नीचे आपको रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाते हैं, फोर पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे और नेक्सॉन की बैजिंग आपको मिल जाती है। एंड यहाँ पे आप देखेंगे एलईडी टेल लैंप्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, कुछ इस तरीके से आपको मिलेंगे। वेल अगर बूट स्पेस की बात करें तो साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस आपको मिलता है टाटा की नेक्सॉन में, तो एक अच्छा खासा बूट स्पेस आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा। वहीं पे अगर देखेंगे magnite xv Executive turbo में तो मैग्नाइट की बैजिंग मिलेगी रियर प्रोफाइल में। नेक्स्ट यहाँ पे आप देखेंगे निसान का लोगो मिल जाएगा, defogger, washer, wiper, high stop mount light, spoiler, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। टर्बो की बैजिंग मिल जाती है, फोर पार्किंग सेंसर आपको इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं, कैमरा वगैरह आपको इसमें नहीं दिया जाता है। तो कुछ इस तरीके से आपको Magnite xv Executive turbo का ये हमारा रियर प्रोफाइल है। आप देख सकते हैं डायमेंशन आपके सामने है, थोड़ी सी छोटी पड़ेगी, ज़्यादा बड़ी नहीं रहेगी। लेंथ तकरीबन बराबर ही है, जो विड्थ और हाइट है वो थोड़ी सी आपको कम लग सकती है। इसका जो बूट स्पेस है वो तीन सौ छत्तीस लीटर का बूट स्पेस है, डिसेंट सा बूट स्पेस है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। मैग्नाइट का जो एक्चुअली एवरेज है वो आपको बता दें, जेन्युइनली जो आपको हाईवे में निकलेगा वो अठारह से बीस के आसपास में निकल सकता है, एंड जो सिटी का एवरेज है वो तेरह, चौदह, पंद्रह तक आपको आ जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे नेक्सॉन के बारे में अगर बात करें तो नेक्सॉन का जो एवरेज है वो सिटी में ग्यारह से बारह का है, हाईवे पे थोड़ा सा कम है। एवरेज की वजह से थोड़ा सी चीज़ें मेरे को डिसअपॉइंट किया, बिकॉज मैंने इसका ऑनरशिप रिव्यू भी किया हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो ऑनरशिप रिव्यू मैंने पाया कि एवरेज काफ़ी ज़्यादा कम उनको मिला है, ग्यारह से बारह का ही मिल जाता है। वेल आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, वहाँ पे जाके आप आराम से देख सकते हैं कि आपको नॉर्मल से की मिलती है। ये आपका स्पीडोमीटर कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। वेल ये है आपकी टाटा नेक्सॉन का बेस वेरिएंट हमारे सामने, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। इसमें सबसे डिसअपॉइंट आपको चीज़ करेगी वो है आपका कि इसमें आपको चार्जिंग पॉइंट तक नहीं दिया गया। जी हाँ दोस्तों, कार होने के बावजूद यार अगर चार्जिंग पॉइंट नहीं मिलता है तो वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी चीज़ें आपको डिसअपॉइंट कर सकती हैं। वेल आप देख रहे हैं ये है टाटा की नेक्सॉन का बेस वेरिएंट। काफ़ी सारी चीज़ें आपको इसमें बेहतर भी मिल जाती हैं। इंजन स्पेसिफिक हमने आपको बता दिया है। पावर विंडो आपको सिर्फ आपके फ्रंट की मिलती है, रियर प्रोफाइल की आपको पावर विंडो आपको नहीं मिलेंगी। एलईडी डीआरएल मिल जाएगा, एलईडी लाइट्स आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। सेम आपको ये सभी सोलह इंचेस के टायर मिलते हैं। सेफ्टी वाइज यहाँ पे आप देखेंगे छः गियर आपको मिलते हैं, तो ये अच्छी बात है। तीन इको मोड आपको मिलेंगे, सिटी, इको, स्पोर्ट, तीन आपको ड्राइव मोड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। वेल आपको बात कर अगर सेफ्टी पर्पज से क्या क्या चीज़ें आपको इंप्रूव हो जाती हैं, इसमें आपको A B S, brake assist, power door locks, दो airbags, traction control, engine immobiliser, crash sensor, E B D, hill hill assist, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने के लिए मिल जाती हैं। दैट्स वाई काफ़ी सारी चीज़ें इंप्रूव हो जाती हैं सेफ्टी पर्पज से Tata Nexon. And as you know five star rating गाड़ी है टाटा नेक्सॉन, तो सेफ्टी पर्पज से तो काफ़ी बेहतर मानी जाती है।
वेल वहीं पे आप देखेंगे, बात करें अगर magnite xv Executive turbo के बारे में, तो इंटीरियर कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा। डुअल टोन इंटीरियर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें आपको हाइट एडजस्टेबल का ऑप्शन भी मिल जाएगा। साथ ही साथ आप, आप अंदर देखेंगे कि आपको ऑडियो सिस्टम मिलेगा, फोर स्पीकर प्लस में दो ट्विटर आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिल जाएंगे। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको इसमें फुलफिल रहेंगे। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिलेगा, माइक मिलेगा, आप आराम से बात वगैरह कर सकते हैं। ऑटो एसी आपको मिल जाता है अपने अकॉर्डिंगली, सारी चीज़ें आपको डिजिटल मिल जाती हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहता है। यहाँ पे आप देखेंगे स्टीयरिंग व्हील में और कॉल रिसीव एंड कट करने का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सेमी डिजिटल आपको स्पीडोमीटर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। डुअल टोन इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसमें आपको सिक्सटी फोर्टी का सीट स्प्लिट का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। आइसोफिक्स सीट माउंट आपको रियर में देखने के लिए मिल जाती है। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आपको सही मिलेंगी। फीचर वाइज एक्चुअली मैग्नाइट आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगी, because हर एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। आप चाहें तो इसमें टच स्क्रीन भी लगवा सकते हैं मैग्नाइट का ओरिजिनल निसान वाला, तो वो आपको पड़ेगा साढ़े इक्कीस हज़ार रुपये। तो वो आप आराम से चाहें तो वो भी आप इसमें करवा सकते हैं। अब देख लेते हैं रियर प्रोफाइल। तो रियर में आप देखा टाटा के नेक्सॉन में कि आपको हाथ से ही विंडो अप एंड डाउन करने हैं, तो ये थोड़ा सा ऑकवर्ड फील कराता है आज के समय में अगर आप कार लेते हैं तो, बिकॉज आफ्टर मार्केट काफ़ी ज़्यादा इशू हो जाता है इतना सारा बवाल करवाने में। वेल यहाँ पे देखेंगे कि हेडरेस्ट वगैरह आपको इंटीग्रेटेड मिलता है, कोई फिक्स आपको रहेगा, आप इसे एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। नॉर्मल से तीन से चार, तीन से तीन से चार मीन्स चार कोई बच्चा वो आराम से बैठ सकता है, तीन लोगों के लिए तो बहुत ही सफिशेंट है। ये लग्जरी गाड़ी लगती है आपको, ये बात तो है। इसके सस्पेंशन बहुत अच्छे हैं, लग्जरी फील आपको डेफिनेटली कराएगी। एंड थोड़ा सा ब्लैक पियानो फिनिश आपको मिलती है स्टीयरिंग व्हील में, तो वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें बेहतर लगती हैं। तीन मोड मिल जाते हैं ड्राइविंग के, तो वो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी हैं। तो ये है। वेल अब बात कर लेते हैं सेफ्टी के बारे में। मैग्नाइट में क्या क्या मिलता है। इसमें आपको A B S, E B D, brake assist, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, दो airbags, traction control, hill assist, impact sensing, auto door locks and four star global NCAP में फोर स्टार रेटिंग आपकी गाड़ी रही है। तो काफ़ी सारी चीज़ें सेफ्टी पर्पज़ से ये भी गाड़ी कम नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप ऐसी गाड़ी चाहते हैं फीचर भी मिले, सेफ्टी भी मिले, माइलेज भी मिले, तो I think Magnite XV Executive ज़्यादा बेस्ट है। अगर आप चाहते हैं इंडिया की गाड़ी लेने और आपको बेहतर पावर चाहिए तो वहाँ पे आप जा सकते हैं टाटा के नेक्सॉन में। पहले यहाँ पे आप देखेंगे रियर प्रोफाइल में, तो रियर सीट में आप देखेंगे कि आपको कप होल्डर मिल जाता है, आर्मरेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, फ़ोन वगैरह आप आराम से रख सकते हैं। तो ये अच्छा है एक्सवी एग्जीक्यूटिव टर्बो में, तो सही है यार। मतलब इस प्राइस पॉइंट में आपको इतनी सारी चीज़ें, इतनी इंजन अच्छा मिल रहा है, टर्बो पावर अच्छी मिल जाती है, साथ ही साथ आपको फीचर भी मिल जा रहे हैं। तो आई थिंक ये आपकी बेस्ट चॉइस हो सकती है। वेल आप इन दोनों में से कौन सा लेना पसंद करेंगे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। एंड ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। नेक्स्ट वीडियो आप कौन से कंपैरिजन चाहते हैं ये भी हमें ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। Thank you so much guys, and यूं ही प्यार बना के रखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much guys.